Hello guys, I welcome all of you to the our YouTube channel Gyan with sachin. तो दोस्तों आज के इस सेशन में बात करने वाले हैं यूपी पॉलिटेक्निक एडमिशन में EWS CERTIFICATE का बहुत बड़ा फ़ायदा है, उसके बारे में बात करूंगा। जिन स्टूडेंट्स को नहीं पता है कि EWS क्या होता है उसके बारे में भी बात करूंगा, क्योंकि काउंसलिंग अभी बहुत बाकी है। अभी EWS CERTIFICATE offline ही एक दिन के अंदर 24 घंटे के अंदर ही बन जाता है। तो क्या आपको EWS CERTIFICATE लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए, उसके बारे में टोटली डिस्कस करूंगा, तो वीडियो के अंत तक बने रहिए। तो चलिए अपने इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। और चैनल पर पहली बार विजिट करा है आप लोगों ने तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यूपी पॉलिटेक्निक से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन इस चैनल पर अवेलेबल हैं बिल्कुल शानदार अंदाज में। तो चलिए अपनी वीडियो की शुरुआत करते हैं। बात करते हैं EWS क्या है। तो EWS जो है इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन है, मतलब जो भी जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट्स होते हैं वो जो भी वीक होते हैं, कैसे वीक होते हैं, हैंडीकैपली वीक नहीं, फाइनली फाइनेंशियली वीक होते हैं, मतलब आर्थिक रूप से जो कमज़ोर जनरल के होते हैं उनके लिए गवर्नमेंट ने कुछ आरक्षण सीटें निकाली हैं, जिसे हम EWS के नाम से जानते हैं, जिसका नाम है इकोनॉ-, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन। इसका ये बड़ा फ़ायदा है कि आप इसे गवर्नमेंट जॉब में अप्लाई कर सकते हैं, यूपी पॉलिटेक्निक के काउंसलिंग में अप्लाई कर सकते हैं, आपको एडमिशन थोड़ा कम रैंक पर मिल जाएगा। आपको यूपीटीयू पॉलिटेक्निक यूपीटीयू में कर सकते हैं बीटेक के लिए, जेईई मेंस में कर सकते हैं बीटेक के लिए। मतलब इससे क्या होगा आपको कि कम रैंक पर भी एक अच्छा कॉलेज आपको मिल जाता है। EWS CERTIFICATE का यही बहुत बड़ा फ़ायदा है, ठीक है। किस तरीके से आपको यूज करना है, क्या करना है, उसके बारे में आगे बात करूंगा। पहले EWS के बारे में प्रॉपरली डिस्कस कर लूँ विथ लाइव प्रूफ, ठीक है। ये देखिए EWS का ये फॉर्म होता है उत्तर प्रदेश सरकार का। यहाँ पर आपके कार्यालय का नाम दिया गया है, आपके, आपका नाम लिखा जाएगा, दिनांक लिखा जाएगा और वो प्रमाण पत्र संख्या एसडीएम के ऑफिस से मिलता है, ठीक है। वो प्रमाण पत्र संख्या एसडीएम के ऑफिस से मिलता है। किसी पहचान वाले आदमी को दे दोगे जो एसडीएम वगैरह के ऑफिस तक जाता होगा तो वो बिल्कुल आपको ला करके बनवा करके दे देगा, ठीक है। इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। उसके साथ साथ ही आपका नाम, आपके एड्रेस को लिखा जाएगा और इसमें क्या नहीं, जो आपका क्राइटेरिया है EWS CERTIFICATE कि 5 एकड़ ज़मीन ना हो, 5000 फीट और उससे कोई प्लॉट ना हो आपका, 100 वर्ग गज इससे आवासीय भूखंड ना हो, 200 वर्ष गज का अधिक का आवासीय भूखंड ना हो। तो इतना अगर मेरे पास होता तो मैं पॉलिटेक्निक करने नहीं आता, ठीक है। तो सिंपली आपको EWS CERTIFICATE अगर जनरल हो तो बनवा लेना चाहिए, ठीक है। इतना अगर आप कर लेते हैं, इसका दो फॉर्मेट होता है, ये दूसरा वाला फॉर्मेट ये आपको दिख रहा होगा इस तरीके से। जो ये दिख रहा है सफ़ेद कागज़ में, सफ़ेद कागज़ में नहीं होता, ये I think पीले कागज़ में होता है और नीचे आपकी फ़ोटो लगी होगी, उस पर एस डी एम का वेरिफिकेशन हुआ होता है, ठीक है। तो EWS का बहुत बड़ा एडवांटेज है, उसे आप बिल्कुल यूज कर लीजिए EWS। और ये सिर्फ 3 महीने की वैल्यू करता है, मतलब ये सिर्फ 3 महीने पहले बने, 3 महीने पहले का बना होना चाहिए।
आपका तीन महीने पर ये बदल जाता है, ठीक है। तो जब ये यूज में आता है तभी यूज में आता है जब आपको गवर्नमेंट जॉब के लिए अप्लाई करना हो या किसी संस्थान में एडमिशन के लिए अप्लाई करना हो, तो तीन महीने पहले हम इसे बनवा लेते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं कि यूपी पॉलिटेक्निक के काउंसलिंग में आपको किस तरीके से इसे लगाना है। जब आपने एप्लीकेशन फॉर्म फिल करा था तो वहाँ पर EWS अगर अप्लाई करा होगा तो ईजिली आपको यू जो यूपी पॉलिटेक्निक काउंसलिंग चल रही है उसमें अपनी कैटेगरी को जनरल ना रखते हुए जनरल EWS रख देंगे, तो आप लोगों को ये EWS CERTIFICATE सिर्फ दिखाना होगा, अपलोड करना होगा, बाकी आपका काम सिर्फ EWS से हो जाएगा। अब बात करते हैं जिसने स्टार्टिंग में जनरल लिख दिया था और वह आप EWS लगाना चाहते हैं तो क्या पॉसिबल है? बिल्कुल EWS लगाना चाहते हो और पॉसिबल भी है, लेकिन मैं आप लोगों को यही रिकमेंड करूँगा कि आप लोगों का अगर स्टार्टिंग में जनरल था और जनरल अभी भी है तो रजिस्ट्रेशन के टाइम उसमें छेड़छाड़ मत करिए, क्योंकि जनरल और EWS का पॉलिटेक्निक की काउंसलिंग में बहुत ज़्यादा अंतर नहीं आता है। ये अंतर आपको बड़ी-बड़ी गवर्नमेंट जॉब्स में देखने को मिल सकता है, लेकिन पॉलिटेक्निक की काउंसलिंग में आपको इतना बड़ा अंतर नहीं देखने को मिलेगा, ठीक है। कोई भी कॉलेज बीस हज़ार रैंक पर मिल रहा है वो तो चौबीस हज़ार रैंक पर भी मिल जाता है, और EWS सिर्फ दो चार हज़ार रैंक के डिफरेंस को ही कम कर पाता है, इससे ज़्यादा नहीं। और टॉप गवर्नमेंट कॉलेज के डिफरेंस को तो सिर्फ हज़ार, हज़ार के अंदर या पाँच सौ के अंदर ही डिफरेंस को कम, कम, कम कर पाता है। तो यूपी पॉलिटेक्निक की काउंसलिंग में बहुत बड़ा इसका रोल भी है। और मैं लेकिन जनरल वाले स्टूडेंट्स को उनको कहूँगा जो ऑलरेडी EWS कर चुके थे तो उनके लिए बहुत एडवांटेज वाली बात होगी, लेकिन जिन्होंने स्टार्टिंग में जनरल करा था तो वो बिल्कुल ना लगाएँ, ठीक है। अगर आप इसे लगाते हैं तो इसे सरकारी कॉलेज मिलने के चांसेज आपको बिल्कुल प्रॉपरली हो जाते हैं, ठीक है। तो आज के इस सेशन में सिर्फ इतना ही था, मिलते हैं एक नई सेशन के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टाटा, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।